सुंदर बीवी। राकेश खुद देखने में जितना कम सुंदर था, उससे कहीं ज्यादा सुंदर उसकी बीवी रूपा थी। इस बात की राकेश को बहुत खुशी थी।
रूपा, तुम कितनी सुंदर हो। दिल करता है बस तुम्हें देखता ही रहूँ।
<laughs> आप भी बहुत अच्छे हैं, तभी तो आपने मुझ जैसी गरीब लड़की से शादी की। आजकल के समय में भला इतना अमीर आदमी बिना दहेज के लिए कहाँ हम जैसी गरीब लड़कियों से शादी करता है।
मैंने दहेज इसलिए नहीं लिया रूपा क्योंकि तुम मुझे मिली, और वैसे भी मेरे पास सारे ऐशो आराम है। मुझे तो बस अपने लिए एक सुंदर सी बीवी चाहिए थी जो कि मुझे मिल गई।
राकेश और रूपा एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे। दोनों की शादीशुदा जिंदगी खुशहाल चल रही थी। पर कहते हैं ना कि कब खुशियों को नजर लग जाए किसी को कुछ पता नहीं होता। अब जैसे जैसे रिश्तेदारों को पता चलता है कि राकेश की शादी हो गई है तो वो लोग उसकी बीवी से मिलने उसके घर आते हैं।
अरे आस्था भाभी, तुम अपने बेटे की शादी करके आ गई और तुमने किसी को बताया भी नहीं।
माफ करना कोमलिका जीजी, सब कुछ इतनी जल्दी में हो गया कि बताने का मौका ही नहीं मिला।
आखिर ऐसा भी क्या हो गया था भाभी कि तुम मुझे भी नहीं बता पाई? मैं तो तुम्हारी ननद हूँ और राकेश की बुआ।
मैं जानती हूँ जीजी, पर मैं तो राकेश को लेकर गांव में अपनी बहन के घर गई थी, मेरी बहन की बेटी की शादी में। पर वहीं पर हमें रूपा मिल गई। राकेश को रूपा इतनी पसंद आई कि लगे हाथ राकेश की भी शादी हो गई। रूपा के घर वाले बहुत गरीब है, इसलिए उन्होंने मंदिर में ही शादी की। बस यही वजह है कि मैं किसी को बता ना सकी।
हम्म, जो हुआ उसे छोड़ दो भाभी, अब तो बस मुझे अपनी बहू से मिलवा दो। जरा मैं अभी तो देखूं ऐसा क्या देख लिया राकेश ने उस लड़की में जो सीधा शादी ही कर ली।
कोमोलिका के कहने पर अब आस्था अपनी बहू रूपा को बुलाती है। रूपा चाय लेकर बाहर आती है। रूपा की सुंदरता देखकर कोमोलिका की आंखें फटी की फटी रह जाती है।
आखिर उस बदसूरत काले कौवे को कोहिनूर का हीरा कहाँ से मिल गया?
क्या हुआ जीजी?
अब <laughs> कुछ नहीं भाभी, वैसे तुम्हारी बहू बहुत सुंदर है। आप समझ में आया कि आखिर राकेश ने इतनी जल्दबाजी में शादी क्यों कर ली। अरे भाई, इतनी सुंदर लड़की अपने हाथ से कैसे जाने देता।
मेरी बहू बस रूप से ही सुंदर नहीं, दिल से भी सुंदर है और इतनी ज़्यादा गुणी है कि क्या बताऊं।
कोमोलिका आस्था की बहू को देखकर अंदर ही अंदर जलने लगती है। कुछ देर बाद राकेश भी घर आ जाता है। अब कोमोलिका राकेश को ताना मारने का मौका नहीं छोड़ती और जाते जाते राकेश को ताने दे जाती है।
राकेश, रूपा जैसी सुंदर बीवी पाकर तुम्हारी तो किस्मत ही चमक गई। वैसे रूपा बहू, तुमने मेरे भतीजे से शादी करके उस पर एहसान किया है, वरना इसे तुम जैसी सुंदर लड़की कहाँ मिलने वाली थी।
नहीं बुआ जी, मैंने इन पर कोई एहसान नहीं किया, बल्कि राकेश जी ने मुझ जैसी लड़की से शादी करके मुझ पर एहसान किया है और मैं राकेश जी के साथ बहुत खुश हूँ।
भाभी, तुमने सही कहा था, तुम्हारी बहू बहुत संस्कारी है, वरना आजकल की बहुएं अपने रूप का इतना घमंड रखती है कि हर समय अपने पति को नीचा दिखाने की कोशिश करती है। खैर जो भी हो रूपा बहू, अगर मौका मिले तो अपने पति की टांग खिंचाई जरूर कर लेना। <laughs> और अपनी सुंदरता पर थोड़ा घमंड करना सीखो। समझ रही हो ना क्या कह रही हूँ मैं?
जी बुआ जी। इस तरह से कोमोलिका जाते हुए अपने भतीजे को ये एहसास दिला जाती है कि वो कितना बदसूरत है, पर राकेश अपनी बुआ की बातों को नज़रअंदाज कर देता है। अब इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और एक दिन राकेश के कुछ दोस्त रूपा से मिलने उसके घर आते हैं।
भाई सच में भाभी तो बहुत सुंदर है, तेरी तो लॉटरी लग गई इतनी सुंदर बीवी पाकर।
<laughs> लॉटरी तो लगी हुई थी।
वैसे भाभी, आपने मेरे दोस्त में ऐसा क्या देख लिया जो इससे शादी कर ली? अरे इसकी शक्ल से लाख गुना अच्छी शक्ल मेरी है, मुझसे ही शादी कर लेती। <laughs>
<laughs> आप मुझे मिले नहीं ना, अगर आप मुझे पहले मिल जाते तो मैं आपसे ही शादी कर लेती। <laughs> अपने दोस्तों के मुंह से अपनी बीवी की तारीफ सुनकर राकेश अंदर ही अंदर जलने लगता है। समय यूं ही बीतता है। अब घर में जो कोई भी आता वो रूपा की सुंदरता के पुल बांधने लगता, जिस वजह से राकेश को अब एक डर सताने लगता है, वो है रूपा को खोने का।
रूपा, तुम बहुत ज़्यादा सुंदर हो, सब तुम्हारे रूप की बहुत तारीफ करते हैं। मुझे डर लगता है कि तुम्हें कहीं किसी की नज़र ना लग जाए, इसलिए अब तुम घर से बाहर नहीं निकलोगी और ना ही किसी से मिलोगी।
राकेश जी, ऐसे तो मैं घर में बोर हो जाऊंगी।
अच्छा, तो तुम्हें बाहर घूमते रहना है ताकि लोग तुम्हारी तारीफ करते रहे। आखिर सुंदर जो हो तो बुआ की बातें तुमने मान ही ली क्यों?
ये सब आप क्या कह रहे हो? बुआ जी ने तो बस उस दिन ऐसे ही मजाक में कहा था।
बुआ कब मजाक करती है और कब नहीं, ये बात मैं तुमसे ज्यादा बेहतर तरीके से जानता हूँ, समझी?
इतना बोलकर राकेश घर से चला जाता है। रूपा राकेश की सारी बात मानती थी, इसलिए वो राकेश के कहने पर लोगों से मिलना जुलना कम कर देती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन आस्था की पड़ोसन चीनी मांगने के बहाने उसके घर आती है।
अरे आस्था बहन, क्या थोड़ी चीनी मिलेगी?
हाँ बहन, तुम यहीं रुको, मैं अभी अपनी बहू को कह देती हूँ, वो तुम्हें चीनी ला कर दे देगी। मुझे थोड़ा काम है, मैं अभी आती हूँ। और विमला, तू घर की अच्छे से सफाई करना, हर समय चुगली करने में ध्यान रहता है तेरा। जी मालकिन, अच्छे से कर दूंगी।
इतना बोलकर आस्था अपने कमरे में चली जाती है। कुछ देर बाद रूपा चीनी लेकर बाहर आती है। रूपा की सुंदरता देखकर पड़ोसन का मुंह खुला का खुला रह जाता है। रूपा तो चीनी देकर चली जाती है, पर आस्था की पड़ोसन आस्था की नौकरानी विमला से बातें करने लगती है।
अरे विमला, सच सच बता, तेरे छोटे मालिक को इतनी सुंदर बीवी कहाँ से मिल गई?
अरे मैं आपको क्या ही बताऊं बहन, लंगूर के मुंह में अंगूर आ गया समझो। मुझे तो खुद समझ में नहीं आता आखिर बहू रानी ने ऐसा क्या देखा जो छोटे मालिक से शादी कर ली।
आस्था की पड़ोसन और उसकी नौकरानी विमला आपस में बात कर रहे थे और राकेश का मजाक बना रहे थे। तभी वहां राकेश आ जाता है और उन दोनों की सारी बात सुन लेता है। राकेश को देख आस्था की पड़ोसन तो वहां से चली जाती है, पर विमला को फटकार लग जाती है।
तुम यहाँ काम करने के लिए आती हो या चुगली? एक काम करो, कल से काम पर आने की कोई जरूरत नहीं है, मैं कोई दूसरी नौकरानी रख लूंगा।
माफ करना मालिक, गलती हो गई, अब से ऐसी गलती दोबारा नहीं करूंगी।
विमला की बार बार माफी मांगने पर भी राकेश उसे माफ नहीं करता और नौकरी से निकाल देता है। अब राकेश गुस्से में रूपा के पास जाता है और अपना सारा गुस्सा उस पर निकाल देता है। ये सब कुछ आस्था अपनी आंखों से देख लेती है। उसे अपनी बहू के लिए बहुत बुरा लगता है, जिसके बाद आस्था राकेश को समझाती है।
बेटा, तुझे अपना गुस्सा बहू पर नहीं निकालना चाहिए था। और ये तो लोगों की बात है, लोगों के जितने मुंह उतनी बातें। तू उनकी बातों पर ध्यान मत दे। लोगों का तो काम होता है हंसते खेलते परिवार को तोड़ने का। और तू इस दुनिया में अकेला नहीं है जिसकी बीवी सुंदर है। तू समझ रहा है ना बेटा मैं क्या कह रही हूँ?
हाँ माँ, आप शायद बिल्कुल सही कह रही हैं। मैंने ही बेमतलब में ही रूपा पर अपना गुस्सा निकाल दिया, जबकि वो तो मेरी सारी बात मानती है। पर अब मुझे समझ में आ चुका है और इसलिए अब मैं लोगों की फिजूल की बातें नहीं सुनूंगा।
आस्था के समझाने पर राकेश अपनी गलतियों को सुधारता है और फिर कभी लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देता और अपनी हंसती खेलती जिंदगी को इसी तरह से बरकरार रखता है।